नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Healthy Indian Kitchen में। अगर आप चाहते हैं कि आपकी किडनी, आपका लीवर और इसी के साथ साथ पेट से जुड़े हुए सारे जितने भी ऑर्गन्स हैं वो बहुत अच्छे से काम करें, सारी चीज़ें बिल्कुल स्वस्थ रहें, उनमें किसी तरह का इन्फेक्शन या सूजन ना हो, कभी भी आपको हार्ट ब्लॉकेज ना हो, हड्डियाँ कभी भी आपकी कमज़ोर ना हो, कभी भी आपको अनिद्रा की प्रॉब्लम ना हो, तो सिर्फ एक छोटा सा उपाय आपको करना है। इसी के साथ साथ अगर आप शरीर की गर्मी से परेशान हैं, पेट की गर्मी से परेशान हैं, उसको ठीक करना चाहते हैं, तो आज की इस औषधि को ज़रूर देखें और ध्यान से देखें। इसको इस्तेमाल करना बेहद आसान है। इसी के साथ अगर आप चाहते हैं कि कभी भी जीवन में आपको डायबिटीज़ ना हो, तो उससे बचने के लिए भी ये औषधि बहुत काम आती है। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और सभी के साथ शेयर करें। तो चलिए आपको बताते हैं कि आज की औषधि क्या है। तो आप सामने देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर प्लेट में लिए हैं जौ। आप सभी जानते हैं जो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होते हैं, पर आजकल के समय में लोगों ने इसे खाना बिल्कुल छोड़ दिया है। पुराने समय में इसको बहुत ज़्यादा उपयोग में लिया जाता था, जिसकी वजह से आपका जो शरीर है वो हमेशा हेल्दी रहता था और आप जो है हमेशा बहुत सारी बीमारियों से बचे रहते थे। आजकल इसकी जगह जो है वो गेहूं ने, चावल ने और बहुत तरह के अनाज आ गए हैं, उन सब ने ले ली है, लेकिन जौ का कोई इस्तेमाल नहीं करता। बहुत कम लोग जानते हैं कि ये एक इतना अच्छा अनाज है जो कि अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आपके शरीर में कम से कम सौ से अधिक बीमारियों को जड़ से ख़त्म करता है, आपके शरीर को साफ़ करने का काम करता है, आपकी बॉडी के हर ऑर्गन को अच्छा करता है, उसको पहले से बेहतर बनाता है। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको भरपूर मात्रा में प्रोटीन मिलता है, कार्बोहाइड्रेट मिलता है, इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है, आयरन होता है, मैग्नीशियम पाया जाता है, फास्फोरस होता है और भरपूर मात्रा में मिनरल्स होते हैं। इसमें विटामिन सी पाया जाता है, थियामिन पाया जाता है, राइबोफ्लेविन पाया जाता है, नियासिन पाया जाता है और इसमें इतने सारे पोषक तत्व होते हैं कि अकेला जौ सिर्फ दो चम्मच अगर आप रोज़ाना इस्तेमाल कर लें तो आपके शरीर में सौ से अधिक बीमारियां जड़ से ख़त्म हो जाती हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, किन-किन रोगों के लिए इसे इस्तेमाल किया जा सकता है। तो देखिए, सबसे पहला जो इसका काम है वो है आपके हार्ट के लिए। अगर आप हार्ट ब्लॉकेज से परेशान हैं, हार्ट को अच्छा रखना चाहते हैं, तो इसके लिए आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें, क्योंकि इसमें बीटा ग्लूटन पाया जाता है जो कि एक बहुत ख़ास तत्व होता है जो कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करने का काम करता है, बीपी को मेंटेन करने का काम करता है। तो अगर आपके हार्ट में ब्लॉकेज है, आर्टरीज़ में ब्लॉकेज है, तो उसके लिए ये बेहद अच्छा है। इसकी चाय बनाकर पीते हैं या फिर इसके आटे का इस्तेमाल करते हैं, दोनों ही तरीके से आपको बेहद फ़ायदा देता है।
इसकी चाय बनाने का क्या तरीका है वो भी मैं आगे वीडियो में आपको बताऊंगी। रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है, क्योंकि इसमें बीटा ग्लूटेन पाया जाता है जो कि आपकी बॉडी को की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में और बीमारियों से बचाने में आपको काफ़ी मदद करता है। इसी के साथ साथ आपके वज़न को कम करने में, नियंत्रित करने में भी ये काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। जब आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपका वज़न तेज़ी से कम होता है और ये आपके डाइजेशन को पहले से बेहतर बनाता है, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर पाया जाता है। आपके इनडाइजेशन की प्रॉब्लम है, कब्ज़ियत की दिक्कत है आपको, तो उसके लिए भी बहुत अच्छा है, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में डाइटरी फाइबर होता है जो कि आंतों को साफ़ करने का काम करता है, कब्ज़ से आपको निजात दिलाता है। इसमें एक बहुत ही अच्छा तत्व पाया जाता है जिसे बोलते हैं लेक्सेटिव, जो कि कब्ज़ को साफ़ करने का काम करता है, पेट को क्लीन करने का काम करता है। इसमें ब्यूटेरिक एसिड भी पाया जाता है जो कि बहुत अहम भूमिका निभाता है आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करने में। तो यहाँ पर हम इसकी बहुत ही बेहतरीन सी औषधि बनाएंगे। इसके लिए आपने मात्र दो चम्मच यहाँ पर लेना है जौ को अच्छे से साफ़ कर लीजिए, पानी से पोंछ लीजिए किसी चीज़ से, और उसके बाद आप जो है इन्हें भून लीजिए। बिल्कुल हल्का हल्का सा आपने इनको भून लेना है। जब ये जो है भुनना शुरू करेंगे तो इनकी पहचान होती है कि इनका एक तो कलर चेंज हो जाता है, दूसरा क्या होता है कि ये चटकना शुरू कर देते हैं। तो आप इन्हें अच्छे से भून लीजिए। ये जो आज की औषधि है ये आपको सर्दी खांसी जुकाम से भी राहत देती है, क्योंकि भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। हड्डियों और दांतों के लिए भी बहुत अच्छी है, हड्डियों को मजबूत बनाने का काम करेगी, कैल्शियम की कमी को पूरा करेगी। तो ये देखिए मैंने इन्हें बढ़िया तरीके से भून लिया है। अब आप क्या करें, इन्हें किसी ओखली में डाल दीजिए, गर्मा गर्म ही डालना है। आप इसे चाहे तो सिलबट्टे पे कूट सकते हैं, मिक्सी में नहीं पीसेंगे तो ही अच्छा है। अगर नहीं है कोई ऑप्शन आपके पास तो फिर एक राउंड मिक्सी में आप घुमा सकते हैं। बारीक पाउडर नहीं करना है इसका, बिल्कुल हल्का सा दरदरा सा आपने कूट लेना है। अब यहाँ पर आपने क्या करना है, एक गिलास लगभग पानी गर्म होने के लिए रख दें और उसको जो हमने जौ भून कर तैयार किए हैं उसको आप कूट लीजिए। तो ये देखिए मैंने इन्हें बढ़िया तरीके से कूट लिया है। दरदरा सा कूटना है, ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर जौ को आप एक महीने का एक साथ कूट कर भी रख सकते हैं, यानी कि भून लीजिए एक किलो या आधा किलो जौ को और उसको जो है इस तरीके से दरदरा कूट कर किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के रखेंगे तो ये काम आपको रोज़ाना नहीं करना पड़ेगा। तो ये देखिए हमने कूट लिया है इन्हें और पानी भी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर हमने जो दो चम्मच जौ लिए थे जो कूट कर तैयार किए हैं, इन्हें मिक्स कर देंगे और इन्हें आपने अच्छे से पकाना है बढ़िया तरीके से। बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे, लेकिन तीन चार उबाल आ जाए तब तक तो आपने इसको पकाना ही पकाना है। तो ये देखिए मैंने इसे बढ़िया तरीके से पका लिया है। पकते पकते ये जो है थोड़ा सा कम हो गया है। अब इसे एक गिलास में या किसी कप में छान लें।
आप चाहें तो इसके अंदर जो है आप थोड़ा सा शहद भी मिक्स कर सकते हैं अगर आपको टेस्ट इम्प्रूव करना है। तो ये बहुत ही बढ़िया सी आपकी जौ की चाय बनकर तैयार हो गई है। अगर आप इस तरीके से नहीं लेना चाहते तो आप एक गिलास या आधा गिलास पानी के अंदर एक चम्मच जौ को भिगो कर रखें और सुबह छान कर आप जो है जौ को अलग कर दीजिए और उसके बाद जो पानी रहता है उसको पी सकते हैं। जौ का इस्तेमाल आप खाना बनाने में किसी भी तरीके से कर सकते हैं, जौ को भून कर पीस कर भी रख सकते हैं, वो भी बहुत फ़ायदा करता है। तो यहाँ पर मेरे पास दो तरह की ड्रिंक है, एक तो है जो रात को जो भिगो कर रखे थे उससे निकला हुआ जो पानी होता है वो, दूसरा ये जो हमने हमारी जौ को भून कर कूट कर उसकी जो चाय बनाकर तैयार की है ये। तो देखिए अगर आपके शरीर में बहुत ज़्यादा गर्मी है तो फिर आप क्या करेंगे, रात को जौ को भिगो कर रखेंगे, सुबह उसको छान कर उसका सादा पानी पियेंगे, एकदम उसको गर्म नहीं करना है। और अगर आपको जो है पित्त की दिक्कत नहीं है, वात की दिक्कत है, कफ बढ़ा हुआ रहता है आपका, तो फिर आप इसकी ये चाय बनाकर पियेंगे जो कि हल्की गुनगुनी गुनगुनी सी आपने पीनी है। आप जो है चाय बनाकर अगर पीना चाहते हैं तो फिर आप इसे रात में लेंगे। और अगर आप जो है जौ को रात में भिगो कर रखते हैं, पित्त की वजह से आप परेशान हैं, पेट की गर्मी की वजह से परेशान हैं, तो फिर आप इसे सुबह खाली पेट लेंगे। रात को जौ भिगो कर रखें, सुबह पानी छान कर ऐसे ही नॉर्मल उसको पी लीजिए। और जो जौ होते हैं आप उन्हें अच्छे से कपड़े से पोंछ कर और थोड़ा सा भून कर उनका पाउडर बना कर रख सकते हैं। उसे भी दिन में आधा पौना चम्मच किसी भी समय लिया जा सकता है। गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं, ठंडे पानी के साथ भी ले सकते हैं, फ्रिज के पानी के साथ नहीं लेना है, नॉर्मल ठंडे पानी के साथ लिया जा सकता है। हल्का सा सेंधा नमक, काला नमक वगैरह डाल के, तो आपको बहुत फ़ायदा करता है। इंडाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है, गैस एसिडिटी के लिए बहुत अच्छा होता है। आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी जो मैंने यहाँ पर शहद मिलाया है तो आप भी शहद मिला सकते हैं। जो गर्म वाली चाय है इसमें आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। डायबिटीज़ में आपको काफ़ी फ़ायदा देगी, टाइप टू की डायबिटीज़ नहीं होने देती है। अगर जो महिलाएं गर्भावस्था में हैं वो इसका इस्तेमाल करती हैं तो उनके शरीर को भी बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है, लेकिन फिर भी वो अपने डॉक्टर की सलाह के साथ ही इसको लें। अगर आप परेशान रहते हैं, गर्मियों में बहुत ज़्यादा आपको प्यास लगती है, तो जो ये सुबह के समय में नॉर्मल पानी मैंने जो रात को भिगोकर जौ को रखना है और सुबह पीना है, ये अगर लेते हैं तो बॉडी आपकी हाइड्रेट रहती है, आपको बार बार प्यास नहीं लगती है। आर्थराइटिस में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं। ये शरीर से सूजन को कम करके और आर्थराइटिस में आराम देने में आपको काफ़ी मदद करता है। पित्त की थैली में जिनकी पथरी हो जाती है वो लोग अक्सर परेशान रहते हैं, क्योंकि उस थैली का जो इलाज है वो ऑपरेशन ही है। लेकिन ये जो है जौ की चाय, ये काफ़ी फ़ायदा करती है पित्त की पथरी जो होती है उसको गलाने में। तो अगर आप इसका सेवन करते हैं तो कहीं तक ऐसा संभव है कि पित्त की पथरी जो होती है वो भी गल जाती है और गलकर बाहर निकल जाती है। और अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपको अस्थमा में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। सांस के जितने भी रोग हैं उसके लिए बहुत अच्छी होती है ये चाय। एनीमिया से परेशान रहते हैं आप तो आपके शरीर के लिए बेहद अच्छी है, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में आयरन होता है जो कि आपको एनीमिया से बचाता है।
अगर आप परेशान रहते हैं किसी भी तरह के त्वचा के रोग से तो उसके लिए भी ये बेहद फ़ायदेमंद है, इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। आप इसके आटे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, आप इसकी चाय बनाकर भी पी सकते हैं, आप इसका सूप बनाकर भी पी सकते हैं। बालों की समस्याओं से परेशान हैं तो उसके लिए भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर आप इसका सेवन करते हैं तो बाल झड़ने कम हो जाते हैं। और इसी के साथ अगर बालों का जड़ों में, बालों की जड़ों के अंदर जो का जो पानी हमने बनाया है वो आप लगाते हैं तो उसमें आपको काफ़ी आराम मिलता है। कैंसर से बचे रहते हैं क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में ऐसे तत्व होते हैं जो कि कैंसर कोशिकाओं को नष्ट करने में मदद करते हैं। लीवर को हेल्दी बनाना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये चाय आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा करती है। चाहे आपका लीवर हो, आपकी किडनी हो, आपके पेट से जुड़े हुए जितने भी ऑर्गन्स हैं, सबको पहले से बेहतर तरीके से काम करने के लिए ये चाय आपको काफ़ी फ़ायदा करती है। शरीर की सूजन को कम करती है, डाइजेशन के लिए बेहद अच्छी है, तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। लेकिन किसी भी चीज़ का इस्तेमाल सीमित मात्रा में किया जाए तभी वो आपको फ़ायदा करती है, क्योंकि ये कब्ज़ को ख़त्म करने का काम करता है। तो जो लोग डायरिया से परेशान रहते हैं उनके लिए इसकी चाय जो है वो फ़ायदेमंद नहीं है, क्योंकि कई बार होता है कि डायरिया की दिक्कत बढ़ जाती है क्योंकि ये कब्ज़ को ख़त्म करने का काम करती है। इसी के साथ साथ अगर आपका ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा लो रहता है तो भी ये आपके लिए सही नहीं है, क्योंकि इसका इस्तेमाल करने से ये जो बीपी है वो नॉर्मल तो होता है, लेकिन अगर किसी का कम है तो फिर और कम होने का इसको ख़तरा रहता है। तो इसलिए आप जिनका बीपी बहुत ज़्यादा कम रहता है वो इसका सेवन ना करें और बहुत लंबे समय तक इसका सेवन नहीं करना चाहिए। अक्सर अगर गर्मियों के सीज़न में इसका इस्तेमाल किया जाए तो आपके शरीर को ठंडक देने का काम करती है, तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा, आपको बेहद फ़ायदे मिलेंगे। किसी न किसी रूप में इसका इस्तेमाल करें, चाहे सूप बना कर लीजिए, चाहे आटा बना कर लीजिए, चाहे आप इसकी चाय बना कर लीजिए, या फिर भून कर ऐसे भी चबा कर खाया जा सकता है पीस कर। तो बहुत फ़ायदेमंद है, बहुत टेस्टी भी लगता है, आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। और जिनको कब्ज़ियत की दिक्कत है वो तो इसका इस्तेमाल ज़रूर ही करें। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी, जानकारी पसंद आई या नहीं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे किसी नई रेमेडी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye.